सैकड़ों लोगों ने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता को ग्रहण किया है। प्रतीक है कि भारतीय जनता पार्टी की लोकप्रिय लोकप्रियता लगातार दिन प्रतिदिन बढ़ रही है। हमारा पार्टी का कारवां चल चुका है इस राज्य की सरकार के खिलाफ संघर्ष करने को। उसमें इस कारवां में हर दिन नए संख्या जुड़ती चली जा रही है। हमारे सैद्धांतिक अधिष्ठान को, विचारधारा को मजबूत कर रहे हैं लोग, तो दूसरे तरफ नरेंद्र मोदी जी के हाथों को मजबूत कर रहे हैं, तो साथ ही साथ राज्य की सरकार जो यहाँ बैठी हुई सरकार है, जो जन विरोधी नीतियों का संरक्षण है, भ्रष्टाचारियों का संरक्षण है, अपराधियों का संरक्षक है और साथ साथ विकास विरोधी है, आदिवासी विरोधी है। और आप आज अखबारों में सब लोगों ने पढ़ा है कि एक सौ पैंतीस करोड़ रुपया केंद्र की सरकार ने आदिवासियों के हित के लिए दिया था, लेकिन ये राज्य की सरकार मात्र तेरह करोड़ रुपए खर्च कर पाई है। इससे दुर्भाग्य और क्या हो सकता है। प्रधानमंत्री जी के द्वारा आयुष्मान योजना को यहाँ पर लटकाने, अटकाने और भटकाने का काम कर रही है राज्य की सरकार। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना यहाँ पर आज लचर स्थिति में, और तो और यहाँ पर प्रधानमंत्री गरीब के लिए, नितांत आवश्यक लोगों के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत जो अन्न भेज भेजे जा रहे हैं, उसमें भी घोटाले की बदबू आ रही है। पूरी तरह से ये सरकार भ्रष्टाचारियों के चंगुल में है और उन भ्रष्टाचारियों का संरक्षक कांग्रेस, आर जे डी और झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता हैं। किस प्रकार से इलीगल माइनिंग इस राज्य में हुई, पूरी तरह से आज देश की जनता जानती है। हम झारखंडियों को दूसरे प्रदेश में शर्मसार होना पड़ता है इस सरकार के कारण। देखिए, आने वाले लोकसभा के चुनाव में चौदह का चौदह सीट भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए गठबंधन के हाथ में आएगा। जहां तक विधानसभा का चुनाव है, मुंगेरी लाल के हसीन सपने दिखा करके इस राज्य में hemant soren मुख्यमंत्री बने। उन्होंने कहा था कि हम पांच लाख लोगों को नौकरी देंगे, नौकरी नहीं देंगे तो बेरोजगारी भत्ता देंगे। ना नौकरी मिली ना बेरोजगारी भत्ता। उन्होंने आगे क्या कहा कि अगर नौकरी और बेरोजगारी भत्ता नहीं देंगे तो हम राजनीति से संन्यास ले लेंगे। झारखंड की जनता अब चाहती है कि राजनीति के संन्यास की वो तिथि और डेट बताने का वो काम करें।
सर, रामगढ़ उपचुनाव होने वाले हैं, उसको तैयारियां।
रामगढ़ रामगढ़
अरे रामगढ़ का चुनाव ऐतिहासिक हम लोग करने जा रहे हैं, इतिहास रचने जा रहे हैं। केवल चुनाव की घोषणा होने दीजिए, सारी जो हमारी नीतिगत फैसले वो सामने आएंगे।
अध्यक्ष जी, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक है सोलह सत्रह जनवरी।
राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक दिल्ली में आहूत की गई है और झारखंड से कई ऐसे सम्मानित नेता उसमें सम्मिलित हैं।
झारखंड में भी बड़े परिवर्तन की बातें सामने आ रही है, क्या लगता है कि
हाँ जरूर, hemant soren की सरकार के परिवर्तन के परिवर्तन के दिन भारतीय जनता पार्टी में कोई परिवर्तन नहीं।
भाजपा में hemant soren भाजपा में नहीं है?
आपके मुखों से इस प्रकार भारतीय जनता पार्टी किसी अखबारों से नहीं चलता है, किसी पोर्टल से नहीं चलता है, किसी चैनल से नहीं चलता है। भारतीय जनता पार्टी के अपनी कार्यप्रणाली।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।